कि है लो दोस्तों तो कैसे आप सब हमारे रुमीद है कि आप सब लोठीक होंगे एक पर फिर जागत आपके चनल मनेशीवर पर तो हम लोग क्लास जो ट्रेस्ट श्रीज है अभी पोल्टी और बाइलोजिक ट्रेस्ट चल रही है तो अभी हम लेकर आए हुए पोल्टी का ट्र जो कि हमनों बात कर रहे थे अभी हमनों बात कर चुके थे कि भारतिय समिधान के अतियाजिक रिपेक्ट से जुड़े हुए प्रस्ण आज हम लोग प्रस्ण लेकर आई हुए है वह प्रस्ण जो है भारतिय समिधान के विश्यस्ताओं से जुड़े हुए प्रस्ण है जो कि प्रस्तावना समयवाद की बिचर धारा जो की कहाँ से लिग गई है समयवाद के जाना कहूं है जो की समयवाद की बिचर धारा है क्या जैसा कि हम नों कहते हैं कि सामय बावाध की जिस भिचर धारा थी ज़ाल निहरु की वह विचर धारा उनकी सामय वाथ works एक नहीं कर पायेंगे अभी हम उस्थिर चल्चा करने कえー कि हम एक अलग से क्लास लिया जाएगा उसके लिए हम सबसे पहले आज हम जिक्र करने जा रहा है जो की क्यूश्चन को देंगे कि एक क्यूश्चन जो है भारती यह थी हाज की पर्फेक्स से कौन-कौन से क्यूश्चन उससे जुड़े हुए हैं तो हमने देखते हैं पहले कि लग पहला केशन्स कहा जा रहा है कि समिंधान को 26 जनरी के दिन लागू करने का नेड़ा इसलिए लिया गया क्योंकि अगर देखा जाए कि भारतीय समिंधान जो है भारतीय समिंधान भारत का जादी के वाद हमने इस चीश्चन भी बता चुका थैं आपको विस्तित्र स से क्लास के बारे मिंजर नहीं हो कि 26 जनरी के मनाा जाता है भारत के आज्यादी मिली भारत के आज्यादी से लेकर जब भारत के आज्यादी मिल पंधर आगस्त पंधर ऑगस्त 90 47 को 15 अगस्त 947 को और समिंधान लागू होने के बीच आजादिक और समिंधान लागू होने के बीच कौन से नियम के साथ भारत में सास्थम क्रियान निस की Three ता घंडो अच्छी तर्स के दिन लाव करने का नेवने के में लिया गया इसके पिछे कारण क्या थे इसके पिछे अगर हम देखें तो सबसे पहला था कि हम लों क्या करते हैं कि जब हम बात किये थे कि कि जब समिधान बन रही थी जो कि समिधान निर्वना की कारे के वुढ़ने कहा था कि जो समिधान के जब प्रिकरिया थी कि समिधान सभा का चुनाओ जो है नौमब्र नौमब्र 496 की चुनाओ inventa नॉम्बर नॉम्बर 1946 जो कि 1946 की सिम होती है चुनाओ तो चुनाओ के साथ यह भी देखा जाता है कि चुनाओ होने के बाद क्या होता है कि समिधान सभाग गठन होती है तो क्या होता है कि दिसंबर 1946 में समिधान का निर्माण का कारिया शुरू होता है कि समिधान नॉम्बर 1946 में समिधान सभाग चुनाओ होता है और साथ ही दिसंबर 1946 में समिधान निर्माण के कारिया शुरू होता है और नॉवंबर उनाइस सो उन्चास क्या कहा जा रहा है नॉवंबर उनाइस सो उन्चास को समिधान निर्मान कार्या पूरा हुआ मतलब कि उनाइस सो उन्चास में क्या होती है कार्य पूरा रहती है मतलब कि पूरे समय जो होते हैं दो साल 11 महीने 18 दिन लगे थे दो साल्सक्राइमाइने 18 दिन का कार्य लगा था लेकिन क्या होता है कि समीधान पूंड रूप से बन कर तयार हो जाता है इसके कारण क्या थे? 26 जनावरिंज उन्हेंश्ट समीधान को लाग किया जाता है इसके पीछे कारण क्या थे? क्या किया था दाय की अप्षन में देखिये कि कांगरिस ने इस्तिथी को 1931 में सोतंतर दिवस के रूप में मनाय था इस्तिथी को 1932 में भारचोड आंदुलण प्राराम किया गया था क्या था इस्तिथी को भारत छोड़ आंद्रों प्रराम किया गया था या एक सुफ दिन था ओप्शन अबड़ी उप्रिक्त में से कोई नहीं तो हमने क्या कहा कि जब भारत की अजादी होती है तो अजादी न से 39 में इसी तारीक अप्शन नमबर S.A.E. होगा क्योंकि इसी तारीक को कांगरेश द्वारा स्वत्वन दिवस्त नमबरों के रूप में मनाया जाता था तो इसलिए जब भारत अजादी हुई 15 अगस में 40 अजादी मिलती है तो उनलुग को एक कांगरेश द्वारत के प्रतिते बता थी तो जो की क्या कर लेता है उसके द्वार लेड़ा लेटा है कि हमने तो 26 जनौरी के दिनके शुर्ण बनाने खेलिए उस दिनको यह दिकार रखने के लिए vendors Car श्रतनत्या दिवस्तो मना नहीं सकते लेकिन समिध्धान लागू होने के तीथी को हम लोग क्या कर सकते हैं टाल थोड़ा बागर बढ़ा सकते हैं कैसे जैसे कि 26 नॉम्बर 2959 को समिध्धान का होता है निर्मार होता है ठीक है लोगों ने क्या किया इंदजार किया और इस दिन को सु बनाने के लिए क्या कियाता है समिंधान 26 जनौरी 1950 को लाओ किया जाता है इसके इतिहासिक समरों सम 930 में सवतनता दिवस समरों के रूप में मनाया जाता था इस ती ठीक है अब चलते हैं केशन नमर टू पर क्या का रहा है भारतिय समिंधान में सामिल है 305 जो कि भारतिय मुल्ट समिंधान जो है सामिल थे जो भारती थे पतलब जो भारती जिसे समिधान में तयार हुआ था 26 नमबर नहीं समिधान में मुलप्रभन्द क्या थे तो 955 अनुछेद थे 22 भाग M8 अनुछूचियां Option No.B 371 अनुछेद 21 भाग M11 अनुचूचियां Option No.C 372 अनुछेद 20 भाग M7 अनुचूचियां उपरीक्ट में से कोई नहीं तो इसका सही अंसर होगा Option No.A इसको उपरमजायर डिसकसन नहीं करना चाहते कि इसका जो क्लास है थोड़ी लब्मी चलते जाएगी तो हम लोग का करेंगे जब क्लास डिसकसन होगी उस तुरूप से धेथे कारों संसोधन के बारे मेधन करेंगे तो उसमें पढ़ते जाएगे किस समिधान संसोधन द्वारा मतदान की आयू 21 वर्स से घटा कर 18 वर्स की गए क्या होता है कि हम जानते हैं कि लोगतांत्रिक देश में लोगतांत्रिक देश में जो सत्ता दल है उनका चुनाव होता है जानता दोरह परतिक्स रूबस होता है उनका चुनाओ जो होता आ कि जो उसे मतादान की आयू थी तो जो मत्यदान मतलों की भोट देने की आयू थी उससे जब आजादी के समय से लेकर अभी कब तक क्या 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 21 वर्स तक चल रही थी तो क्या कियाता है कि की समिंधान संसोधन के तहत उनकी उनकी मत्यान करने की वर्स वायू सीमा 21 वर्स से घटा कर 18 वर्स कर दी गए तो को अपसन नमरे में दिया जारा है तिर सठवे संसोधन दुआरा अपसन नमर भी बास सठवे संसोधन दुआरा अपसन नमर दी उपरिक्त में से कोई नहीं इसका सही अनसर होगा 21 वर्स के आई को घटागा 18 वर्स करती आता है कि 18 वर्स में लोगों की परिपकता भी अच्छी तरह साजाती है जो कि अपने सासन में कौन से लोगों तरह अच्छी तरह सासन संचालत की जा सकती है वे उतने विचार कर सकते हैं ठीक है आई को चेंग पुछा रहे कि इस्टर नंबर फोर चलते हम लोग क्या करें भाड़े के समिधान के निर्माड में समिधान सभा के मदद करने वाले दो लोग से वक निर्खित में से कौन से हैं यह पुछा चाल आए जिस तरह से आप लोग सिविल से त्यारी करते हैं वहीं कि जो समिधान सभा थी उस समिधान सभा में सहता करने के लिए इन लोगों में से कौन दो लोग से वक जो थे कि जो भारती समिधान सभा के निर्माड में सहता दे रहे थे ऑफिन नम्रे में दिया गय है बी एन डाव तथा केमोनसी आप्सन नम्रब्दी में असन मुखर जी तथा अलादी कृष्णा स्वामी उसका सही अंसर होगा अप्सिन नमबर C, B.N. राओ तथा A.N. मुखरजी जो यह दोनों लोग थे जो क्या थे लोग सेवक थे जो कि समध्धान सभाई में समध्धान के निराण में अपनी सहता और भूमिकाद निभार रहे थे अगला कुश्ण देखते हमनों कुश्ण 5 कराई कि समध्धान सभाई की सधस्यने ए समध्धान प्रस्थावित किया कि भारत कराष्टिये धवज, सम्मान, अनपात में केसरी, सभेत और गहरे हरे रंका 36 ती रंगा हुँ जिसके बिच में गहरे निले रंका एक चक्र हो तो समध्धान चन्बा के किस सधसे ने ए समध्धान प्रस्थावित किया तो कौन नहीं दिया गया है अप्षन जुहल नहरू दिया गया है सरदार पटे, सरदार बल्ला भाई पटे, डॉक्टर अगेंजर परसाल और वियार रंभेत कर तो इनका सही एंसर क्या होगा इसका सही एंसर होगा अपसर नमबर ए जुहरला नहरू इस पर डिसकर्शन करनी कुई बात नहीं है तो पुछा जारा कि निम्नली खित में से कौन सी विशिष्टा है बिर्टी समिंधान से भारत के समिंधान मिली गई है देखिए इस कूर्शन पर बहुत अच्छी तरह से ध्यान देने वाली बात है कहा जारा है कि निम्नली खित में से जो इसी इतम हुग हुग कोचन जो अब फिलहाल में क्या किया गया था कि जो VPSC के जाम हुई है उससे क्या किया गया है पुछा गया है उससे लेटर कोचन है जो कि पुछा जा रहा है कि निम्ले लिखित में से क्या हुए निम्ले लिखित में से कौन से बिजस्ता है बेटी समिधान से भारत के समिधान में ली गई थी यह ताफ लोग पता ही होग कि जो भारत का समिधान है वो क्या अला अला देशों से एक छान बीन करकर लाए गया ठीक है एक निर्मार किया गया समिधान तो एक पुछा जा रहा है कि क्या कि कानून का सासन अप्सन में बेदी निर्मार की प्रक्रिया अप्सन नमबर सी नेपलिका के सवतंद्र था अप्सन नमबर यह पर डीट रहेगा ठीक है यहां फोट रहेगा संसाधिये ब्यवस्था आप लोगों को पता दें हम कि जो विधी निर्मार की प्रक्रिया है अब इस इस अधार्पमत चले जाएगा कि इस मुल अधिकार के अं पूछक्र होनी क्या पूछे गए थे लिए जिसकी वज़ा से बहुत सा लोगों लागा है कि क्या है कि जो प्रवधान है मुल अधिकार ज्ब्रक्रया होई है तो身 व्र्ड्रक्रिया क्या होगा आक हब हो ऑसे और घी गई है मिटेंस से नहीं लिए रवी गई है तो देखते है भी तो छहीं सब्सक्राइब कर देखेंगे कि कानुन का सासन संसाधिये वेवस्ताव जस्ट रूचर हुब वहीं की है और विद्धी निर्मार की परकिलिया कहां की है बिल्टेंड की है इसा सही इंसर कहा हुआ आपसर नमबर ठीक है निम्ना लीखित में से समिधान साभा का ध्यक्ष था कौन भी और अमेतकर जोहरल नहरू राजेंत्र परसाद बल्ला भाई पटें तो इसका सही इंसर का अध्यक्ष कौन थे डॉक्टर राजेंत्र परसाद Q8. समिधान का प्रारूप जैसा चित्रित किया गया है वो किवल देश के साषन के लिए तंत्र पलप कराता है यह सत्ता में किसी विश्यस दल को अस्थापित करने की प्रियुक्ति नहीं है जैसा कि कुछ देशों में किया गया है सत्ता में कौन हो इसे जानता ही विश्यस चैयार्थ छोड़ दिया गया है जैसा कि होना चाहिए यह ति इस सतंत्र को लुक्तंत्र के प्रियुक्ति पर खड़ा उतरना है कहा गया कि हमने क्या कहा है कि जब भारत के अजादी मिल रहे थी तो भारत में लोगों दवर अजादी के मांग की जा रहे थी तो अजादी के मतलब होता गया है अगर हमने बहुत सा लोगों का समझते है सतंता के मतलब होता क्या है सवतनता बस इतना है कि जो सासन है वो भारत के लोगों तो वारा सासन चलाए जाए विश्टी सरस तरह नहीं नहीं इसका आजादी क्या मतलब बहुत बड़ा च्छेत्र है अगर हम लोग एक देखें तो क्या है कि एक मनुष्य के जादी एक कहता है अजादी बहुत बड़ा च्छेत्र है उससे में समय देखें जादी एक छोटा सा भाग है तो वहीं किया जाए कि जो कि भारतिया समिधान बन देथी उस समिधान एस चीज को समाहिद कर दिया गया कि जो सत्ता जो व्यक्ति की जो राजा हो चाए कोई भी हो सासन संचलत करें तो वह किसके तब चुना जाए और लोगों की किया जाए लोगों की सवत अंतरता का समाहन खिया जाए तो ही किया जान निर्मात्री सभाय के विचार्वी मर्स में उपरीद प्रिष्ट का सिरे किसे हैं जोहरला नहरू मॉल्वानाअ अब man Lessachal, Dr. B.R. अ킨गर, ौछारे ज संय बात के जनक समयवाद नहीं है समयवाथ है कि कहां समयवाद समयवाद के जनक सम्यवाद के जनद सम्यवाद सम्यवाद के जनद भारत में पुछा रहे हैं कौन माने जाते हैं जो कि आप लोग पता होगा कि जो बिचरधारा है जो कि हमों देख रहा है थे कि एक कि शमयवाद संमयवाद 5550 है एक यहां पाश्यत तरस नहीं समझ पाएंगे जैसे कि धिर देत समाजवादी सुसलिस्ट मितलो जी समयवादी कहते हैं समयवादी क कहते हैं समयवादी केशती तो समयवादी बिचल-ध्याद्याध जो है वर्ग भीन और राजय भीन समाझ की मतलब कि वह जो क कर पता हुँा करिक्षा टीमे स्माँगिन मिदला कि अमीर और गरीब सोशन का सिकार को सोशन किया जा रहा है उन्हों सभी के लिए उन्होंने लड़ाई लड़ी एक समयवादी विचर धरा दी और उन्हें एक कलपना थी कि जब समाजवादी विचर धरा चली तो समयवाद आ जाएगा जो कि एक उख का करते हुदव कलपना लोग की समयवादी जो कि राज्य विद हम जाख हो जैसे राज्य विई हम लोग तो भारत में पूछह जर definite है कारल मार्क्स ठीक है कार्ल मार्क्स वहीं भारत की बात करें हम लों तो भारत में जो थे में रोए कौन थे में रोए क्यूशन अबर टेन उद्धिश से प्रस्ताओं किसके दोरा परस्तूत किया गया था ये तो को पुछन बात नहीं जो हर्लान एर दोर नुश्यालिस में निमलेखित में से कथनों विचार केजी उद्धिश से प्रस्ताओं वहीं दखिये तेरा दिशामबर नुश्यालिस प्रस्तूत किया गया उद्धिश से प्रस्ताओं सर्दार पट्टेल दोर लाए गया थि उसी कुछन को सरी घुमाया गया है तो आपको लोग पता होगा कि तेरा दिश्चांब निश्यालिस्क तो लाए गया लेकिन किसके दवर पस्तुत किया गया था सर्दार पटेल द्वारा या पंडे जान नहेर द्वारा तो सर्दार पटेल द्वारा नहीं किसके द्वारा पंडे जालान नहेरू द्वारा तो पंडे जालान नहेरू द्वारा ठीक है पर नहीं है दो दो आख यहां तक अब हम जाना है कि नहीं है दो दो ठीक है अब हम जाना इसमें से कौन सकता सही है तो जब दूसरा जब गलत हो गया प्रसुत नहीं किया गया था बीद होगा नहीं नत वल नत टू होगा नहीं ए और दो दूसरा थोगा नहीं तो सही एंसर क्या होगा केवल वन केवल वन मतलब कि तेरह देशा मुझें से प्रस्ता प्रसुत के गया था ठीक है क्रिक्टर नमबर टू एल भारतिय समिधान की पुष्यस्ताओं में निम्ला लिखित में से कौन से विश्यस्ता सम्मिलित नहीं है मतलब एफ पूछताओं जो भारतिय समिधान की जो विश्यस्ता है निम्ला लिखित में से कौन से विश्यस्ता शम्मिलित नहीं है नम्यत्ता और अन्यमत्ता कर मिश्राण। दोण हня ठीक है और लिखित समिधान, भारत और लिखित समिधान मुल अदिकार और मुल करता है ठीख है, यक अओने मुल करता भी जिग रखिशिक रखिशार गैँ, अन्छे देखाउने मुल करता भूया जिग रखिशार है, वहीं कि आज लोगा हूं कि इस समिन्धान को एक लिखेश समिधान का जाता है और लिखेश समिधान का जाता है लिखेश सम हमें कि यह गैंगर श्यक्ति वागत का श्यांका कि पांट टन्हों बैना India संधान बिस्तित संधान बिस्तित संधान बहुत बड़ा संधान लेकिन लीखत नहीं है क्योंकि भारत करते संधान ने एक नीचित संधान से बहुता होoot किसी बिटेंग का समिधान क्या है वह अलिखित समिधान है तो हम क्या करेंगे इसका आज साइए असर क्या होगा आप सनमबर सी कि यूश्चन समबर तेरह देखेंगे बिटे सरकार द्वारा किसे 1942 में समिधान निर्मान अक्तु भीजा गया कि पवारा है कि परस्टेफ़ं ड्यवर आटी साइमन तो पल्पार नहीं वर्य नहीं सब्सक्राइल है कि अब्सक्रीट क्या होता है जब क्या होती है जब 1934 में क्या होती है भरती जब समिधान सभा की मांग की जाती है तो उसके लिए क्या क्याता है जब आती है तो उसे भरत भेजा गया लेकिन इसके नियम का केज़ता है इसके बातों को नहीं मानता है एक्यम की मिल्ग चाहती थी कि दो स्वायध गर्ण के सथी की किस्तां को मांग स्वाय सोल मांग की जाया उच्छल को खारड़ कर दिया गया और फिर उसके लिए का उनतर सकोट और हमें में क्या Bye!! और उसमें ब्रिसित चर्चा भी की गई है तो यह सही इंसर क्या हुआ हुआ सर अस्टेफर्ड क्रिस्ट जो कि 42 में थे समिंधार निर्माने तो भारत पिचा गया था क्यूचा नमर 14 समिंधार समधार अस्थापित मूल अधिकारों और अल्फ संख्यों को हित्व समीधार सम careful कों थे यह पूछाजार है कि समन्धान समय स्थापित जो समन्था रहे थी समिंधान समय नेहरो अपसण सरतार बन अपसण Bak इसका सब्सक्राइब सर्दार पटेल क्या थे अमुल अधिकारों और अल्पसंख्यों है तो सलाकार समिधी का अधिर्ष थे ठीक है ऑप्सों नमर 15 भारत के संगहात्मक ब्यवस्था निमना लिखित में से किस देश सबंदित हैं संगहात्मक ब्यवस्था पुछा जा रहा है भारत का है कराजियों का संगहें तो ही पुछ जराए कि संगहात्मक ब्यवस्था कहां समय थे चानाड़ा से इन्नाटेट किन्डम से युशे से आईलेंड से इसे सही इंसर होगा क्या ओप्सों नमरे कानाड़ा कानाड़ा यहां तक हुआ हमारा क्यूशन जो कि भारतिय सम कि पर्मुख बिचेशता है और इससे जुड़े कुछ प्रस्ण है जो कि आपके हम अगले कलास में लेकर आएंगे और देखते रहे हैं और जो भी चीज़ प्रस्ण और डाउट हो आप कमेंट वक्स में कमेंट कर दिया किजिए